नमस्कार, आप देख रहे हैं इकोनॉमी का हिसाब किताब और मैं हूं Aunindyo Chakravarty. इस हफ्ते एक बहुत ही चौंका देने वाली बात हमारे सामने आई है और वो खबर है कि 2020 में एक औसत बांग्लादेशी की आय एक आम भारतीय से ज्यादा हो जाएगी। ये IMF यानी इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड का अनुमान है। ये आपको बहुत ही अजीब लग रहा होगा क्योंकि जब हम बांग्लादेशियों के बारे में सोचते हैं तो हम सोचते हैं वो निहायत ही गरीब हैं, भुखमरी से तंग हैं और इसलिए वो बार-बार भारत में आ जाते हैं, हमारे यहाँ पे काम ढूंढने आते हैं, भुखमरी से भागने के लिए आ जाते हैं। तो ये जब खबर सामने आई तो तुरंत राहुल गांधी ने ट्वीट कर दिया और सरकार पर वार किया कि देखिए 6 साल की जो हिंसा की राजनीति है उसके चलते आज बांग्लादेश हमें पीछे छोड़कर आगे निकलने वाला है। खैर, ये कितना सही है? क्या सच में बांग्लादेश में औसत आय भारत की औसत आय से ज्यादा हो गई है? इसी का हिसाब लगाएंगे आज के इस एपिसोड में। IMF का जो नया रिपोर्ट आया है उसमें IMF कह रही है कि 2020 में बांग्लादेश की per capita GDP भारत की per capita GDP से ज्यादा हो जाएगी। Per capita GDP क्या होती है? किसी भी देश की आप कुल GDP ले लीजिए और उसको उस देश की आबादी से डिवाइड यानी कि भाग कर दीजिए तो आपको औसत प्रति व्यक्ति औसत GDP मिल जाएगी। और IMF का अनुमान है कि 2020 में बांग्लादेश की प्रति व्यक्ति GDP डॉलर में हो जाएगा 1888 डॉलर और भारत का हो जाएगा 1877 डॉलर। गैप कम है लेकिन फिर भी है, बांग्लादेश की औसत आय प्रति व्यक्ति आय हमारे से ज्यादा हो जाएगी 2020 में। लेकिन मोदी सरकार का कहना है कि इस आंकड़े से असलियत का पता नहीं चलता है क्योंकि इसमें से महंगाई दर हटाया नहीं गया है। और अगर असलियत आपको देखना है तो IMF के रिपोर्ट में ही आपको असली डेटा मिल जाएगा और इसे कहते हैं per capita GDP, वही प्रति व्यक्ति GDP लेकिन पीपीपी डॉलर में। थोड़ा सा ध्यान दीजिए, पीपीपी को समझिए क्योंकि ये आपको बाद में भी काम आएगी ताकि कोई नेता आपको झांसे में न ला सके। पीपीपी यानी परचेजिंग पावर पैरिटी। इसका मतलब क्या हुआ कि अगर हम एक डॉलर ले लें और उससे अमेरिका में जो चीज हम खरीद सकते हैं वही चीज किसी और देश में उस देश की करेंसी में खरीदने के लिए कितना देना पड़ेगा। जैसे कि अगर हम अमेरिका में एक डॉलर से कोई चीज लेते हैं, वही चीज अगर हमें भारत में खरीदना पड़े तो हमको बाईस रुपए देने पड़ेंगे। यानी कि PPP dollar, purchasing power parity वाला डॉलर सिर्फ बाईस रुपए का है। लेकिन आप अगर किसी बैंक में जाकर डॉलर खरीदने की कोशिश करेंगे इस वक्त तो आपको पचहत्तर रुपए देने पड़ेंगे। तो आप समझ लीजिए एक्सचेंज रेट में पचहत्तर रुपए है डॉलर, लेकिन परचेजिंग पावर पैरिटी में यानी पीपीपी में सिर्फ बाईस रुपए। बाईस रुपए का जो सामान हम भारत में खरीद सकते हैं वही सामान हम एक डॉलर में अमेरिका में खरीद पाएंगे। उसी तरीके से अगर मैं बांग्लादेशी टाका में देखूं तो एक डॉलर को अगर बैंक में जाकर चेंज करना हो यानी कि एक्सचेंज रेट पर देखा जाए तो आपको पचासी बांग्लादेशी टाका देना पड़ेगा। लेकिन वही अगर पीपीपी में देखा जाए कि एक डॉलर से अमेरिका में क्या खरीदा जा सकता है, वही चीज अगर बांग्लादेश में जाकर खरीदना पड़े तो आपको तैंतीस बांग्लादेशी टाका देने पड़ेंगे। तो यही है पीपीपी डॉलर और एक्सचेंज रेट में फर्क। तो अगर आपको कोई भी चीज को तुलना करना हो कि स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग एक देश में क्या है और दूसरी देश में क्या है, मतलब एक ही चीज अगर आपको एक देश में खरीदना हो और दूसरे देश में वही चीज खरीदना हो तो आपको परचेजिंग पावर पैरिटी की तुलना करनी पड़ेगी। इसलिए मोदी सरकार कह रही है कि आप IMF की रिपोर्ट में वही Per Capita Income यानी प्रति व्यक्ति इनकम को लीजिए, लेकिन आज के डॉलर में मत लीजिए, पीपीपी डॉलर में लीजिए, परचेजिंग पावर पैरिटी के डॉलर में लीजिए, क्योंकि उसमें महंगाई दर हटाया दिया जाता है और उसी से पता चलता है कि दोनों देश में स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग कैसा है। तो चलिए हम पीपीपी डॉलर ले लेते और जी हां, इसमें भारत आज भी बांग्लादेश से आगे है। तो वो आंकड़ा क्या है? अगर हम पीपीपी डॉलर में देखें यानी कि परचेजिंग पावर पैरिटी के तौर पे देखें तो भारत में प्रति व्यक्ति GDP यानी कि per capita GDP बनता है छह हजार दो सौ चौरासी डॉलर 2020 में, अगले साल कोविड के असर के बाद, और बांग्लादेश में वही होगा पांच हजार एक सौ उनतालीस डॉलर। यानी तब भी बांग्लादेश का per capita GDP हमसे काफी पीछे रहेगा। तो आप कह सकते हैं कि मोदी सरकार इस बात पर सही है। राहुल गांधी ने जो कंपैरिजन किया है वो आज के डॉलर में तो सही है, एक्सचेंज रेट में तो सही है, लेकिन असली स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग देखना हो तो वो सही नहीं निकलेगी।
और जैसे कि मैंने कहा कि ये सरकारी आंकड़ा नहीं है, ये मोदी सरकार का आंकड़ा नहीं है, ये IMF के रिपोर्ट में ही है, तो ये कंपैरिजन सही है। लेकिन यही कंपैरिजन को थोड़ा हम आगे ले जाते हैं, यही तुलना को थोड़ा हम आगे ले जाते हैं, इसी पीपीपी वाले आंकड़े को देख लेते हैं, देखने के लिए कि बांग्लादेश में प्रति व्यक्ति जो आय है वो किस रेट से बढ़ी है पिछले 5 साल में, क्या भारत में भी उसी रेट से बढ़ी है या नहीं। तो आप देखिए कि 2014 से 2019 का अगर हम ले ले, यानी कोविड से पहले का, इसमें कोविड का कोई असर नहीं है, तो बांग्लादेश में प्रति व्यक्ति GDP यानी कि एक औसत बांग्लादेशी की आय 49% बढ़ी है। वही अगर हम भारत में देखें 2014 से 2019 में एक आम भारतीय की आय औसत प्रति व्यक्ति GDP सिर्फ 33% बढ़ी है, यानी हम बांग्लादेश के ग्रोथ रेट से काफी पीछे हैं। अब मैं कोविड का असर भी ले लेता हूं, तो 5 साल लेता हूं 2020 को इंक्लूड करके, 2015 से 2020। अब देखिए कोविड का असर सभी देशों पर है, बांग्लादेश पर भी है, भारत पर ज्यादा है। इसलिए अब हम देखें तो प्रति व्यक्ति जो GDP है, यानी कि एक आम बांग्लादेशी की जो आय है वो 2015 से 2020 का जो अनुमान है इसके बीच लगभग 38% बढ़ेगा, 38%। वही अगर हम भारत की ले लें तो सिर्फ 15%। जो औसत आय एक भारतीय का 2015 में था उससे सिर्फ 15% बढ़ेगा 2020 में जाकर। अब इसी चीज को थोड़ा दूसरी तरीके से देख लेते ताकि समझना थोड़ा आसान हो। 2014 में अगर हम लें कि एक औसत भारतीय की आय 100 रुपए थी तो बांग्लादेशी की आय था सड़सठ रुपए, यानी 67 रुपीस। भारतीय की औसत आय 100, बांग्लादेशी की औसत आय हमारे रुपए में सड़सठ रुपए बैठता है। वही अगर हम 2020 का ले ले तो भारतीय का 20% बढ़ गया 2014 से लेकर हम जाकर पहुंचेंगे 120 रुपए पर औसत आय, लेकिन जो बांग्लादेशी है उनका औसत आय कितना बढ़ गया, 98 रुपीस पे चला गया, लगभग 100 के आसपास चला गया। कहां पहले 50% का गैप था 2014 में, वो गिरकर घटकर सिर्फ 22% के गैप पर उतर आई है। मोदी सरकार आपको कहेगी कि ये तो Covid 19 का असर है। देखिए भारत पे Covid 19 का कहर बहुत ज्यादा रहा है, बांग्लादेश में उतना नहीं रहा है, ये एक हद तक सही है। और भारत सरकार ये भी कहेगी कि अगले साल से फिर से हमारा गैप बढ़ता जाएगा, हम आगे निकल जाएंगे, बांग्लादेश पीछे रह जाएगा। लेकिन IMF का अगर अनुमान हम देखें तो पिक्चर बिल्कुल अलग लगता है, क्योंकि 2025 तक अगर हम देखें तो यही गैप रहेगा। फासला जहां 2014 में कितना था, 50% का था, गैप 2025 में भी सिर्फ 22% का ही रहेगा एक औसत बांग्लादेशी के आय और एक औसत भारतीय के आय के बीच। अब हम मोदी काल का यूपीए काल से कंपैरिजन करते हैं, तुलना करके देखते हैं और औसत लेते हैं कि औसत प्रति व्यक्ति आय यूपीए पीरियड में कितना था, वो 10 साल है, और मोदी पीरियड जो कि 2014 से मैं 2019 तक ले रहा हूं क्योंकि मैं इस साल का नहीं लूंगा जब काफी गिरावट आई है कोविड के चलते, तो कोविड के आड़ में कोई छुप नहीं सकता इसमें। अब आप देखिए कि औसत अगर 100 रुपए यूपीए पीरियड में एक भारतीय की औसत आय थी तो एक बांग्लादेशी के उस वक्त चौसठ रुपए था। भारतीय का 100 रुपए, बांग्लादेशी का चौसठ रुपए। वही अगर हम मोदी पीरियड में देख ले तो जहां एक भारतीय की आय अगर 100 रुपए है, वहीं पर औसत आय बांग्लादेशी का 70 पर आ गया है, यानी कि ये फासला मोदी पीरियड में कम हो गया है। बांग्लादेश में औसत आय तेजी से बढ़ रही है, हमारे यहां पर उतनी तेजी से नहीं बढ़ पा रही है। तो IMF के डेटा का अगर हम असल हिसाब लगाए तो ये बात सही है कि बांग्लादेश हमसे आगे अभी तक निकल नहीं पाया है, लेकिन ये गैप बहुत तेजी से घट रहा है, फासला तेजी से घट रहा है। और हो सकता है, देखिए बांग्लादेश बहुत सारे चीजों में सोशल इंडिकेटर जिसको हम कहते हैं हमसे आगे निकल चुकी है, और हो सकता है कि अगले 10 सालों में इकोनॉमी में भी वो हमसे आगे निकल जाए।